C++ में अगर किसी एक स्ट्रिंग के एंड में तुम एक करेक्टर ऐड करना चाहते हो तो उसके दो तरीके हैं। तो लेट सपोज़ तुम्हें n times character a add करना है स्ट्रिंग में तो पहला तरीका तो ये है कि तुम लूप में n times s dot push back a कर सकते हो। दूसरा तरीका यह है कि तुम s is equal to s plus a कर सकते हो। Now which is better अब जो s dot push back की कॉम्प्लेक्सिटी है, वो O of वन होती है हमेशा। बट जब तुम s is equal to s plus a करते हो तो उसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी स्ट्रिंग के साइज़ पे डिपेंड करती है, क्योंकि वो पहले स्ट्रिंग की कॉपी बनाता है, उसमें a ऐड करता है एंड बाद में रिजल्टेंट स्ट्रिंग s में स्टोर करता है। इसके कारण इसकी time complexity O of s dot size बन जाती है। इसलिए जब तुम लूप में s dot push back a करते हो तो वो हर एक आई की वैल्यू के लिए O of one operation है। बट जब तुम लूप में s equal to s plus a करते हो तो जैसे जैसे आई की वैल्यू इंक्रीज करती है, वैसे वैसे इस ऑपरेशन की भी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी इंक्रीज करती जाती है। इसलिए पहला मेथड बेटर है। टाइम कॉम्प्लेक्सिटी के बारे में और डीप में जानने के लिए तुम मेरा पूरा टाइम कॉम्प्लेक्सिटी वाला वीडियो देख सकते हो।